सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। All rounder cricketer Hardik Pandya भारतीय टीम का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। आज जिस मुकाम पर हार्दिक पहुंचे हैं उसके लिए उन्होंने काफी मेहनत की है। क्रिकेट के लिए हार्दिक का इतना जुनून था कि वे दूसरे से बैट उधार लेकर खेलने के लिए जाते थे और पूरे दिन में केवल दो समय ही मैगी खाकर अपना पेट भरते थे। भारतीय टीम का हिस्सा बनने और इतना अच्छा खिलाड़ी बनने के पीछे के संघर्ष की बात करते हुए हार्दिक ने बताया कि अंडर उन्नीस के दौरान मैं सिर्फ मैगी खाता था। मैं मैगी का बहुत बड़ा फैन था और कुछ परिस्थितियां भी ऐसी थी कि मुझे केवल मैगी ही खानी पड़ती थी। हार्दिक ने कहा, आर्थिक रूप से कमजोर होने के कारण अपनी अपनी डाइट को मैनेज करना मेरे लिए काफी मुश्किल था। अब मैं जो चाहूँ वो खा सकता हूँ, लेकिन उस समय आर्थिक परेशानियों के चलते परिवार के कई मुद्दे थे, इसलिए दोनों समय दिन और शाम में मैं मैगी ही खाता था। What the duck show पर अपनी जिंदगी के बारे में बात करते हुए हार्दिक ने कहा कि मैच खेलने से पहले सुबह में और घर वापस आने के बाद शाम को मैं मैगी ही खाता था। वहीं अंडर सोलह के दौरान स्थिति और भी बेकार थी क्योंकि खुद को रोकना काफी मुश्किल होता था, लेकिन अब सब बदल गया है। वह दौर बेहद ही खूबसूरत था। मैं बहुत भाग्यशाली हूँ क्योंकि उस मुश्किल के समय ने आज मुझे इस मुकाम पर पहुँचाया है। यह बात बहुत कम लोग जानते हैं कि बिना किसी सेविंग के हमने एक गाड़ी खरीदी थी। मैं और मेरा भाई क्रुणाल मैच खेलने के लिए गाड़ी से ही जाया करते थे। हमने एक साल के लिए बड़ौदा क्रिकेट एसोसिएशन से क्रिकेट बैट उधार ली थी। मेरी उम्र उस समय सत्रह थी और क्रुणाल की लगभग उन्नीस थी। कई लोगों ने इस बात पर सवाल उठाए थे कि हम गाड़ी से आते हैं, लेकिन हम खुद की एक क्रिकेट किट खरीदने के लिए सक्षम नहीं है। हार्दिक ने कहा कि लोग कुछ जानते नहीं है और बेवजह सवाल खड़े करने लगते हैं। मैंने और क्रुणाल ने फैसला कर लिया था, चाहे कैसी भी परिस्थिति क्यों न हो, हम कभी कमजोर नहीं पड़ेंगे। अपने और क्रुणाल के संघर्ष के बारे में बात करते हुए हार्दिक ने कहा कि परिवार में केवल पिताजी ही थे जो कमाते थे। हम दोनों भाइयों को मैच खेलने के लिए दूसरे गांव जाना पड़ता था। कृणाल को एक मैच का पाँच सौ और मुझे चार सौ रुपए मिलता था। यह सिलसिला I P L खेलने से छह महीने पहले तक चलता रहा था, लेकिन अब हमारे पास सब कुछ है। इसी तरह की बेहतरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।